गार्डनिंग में कुछ बातें आपको ज़रूर सुनने को मिलेंगी। हमारे पास जगह नहीं है, हमारे पास समय नहीं है, ये एक खर्चीला शौक और टाइम टेकिंग हॉबी है। मैं एक पंजाबी हाउस वाइफ हूँ और एक प्लांट लवर होने के नाते हमारे घर में एक लाइन मुझे डेली बेसिस पर सुनने को मिलती है कि तेले दी बूढ़ी टका सिर बनाई। और दूसरी तरफ बहुत से plants लवर ऐसे भी हैं जो कम जगह के बावजूद लो बजट में गार्डनिंग करते हैं। यानी कि आपके घर में अगर जगह की कमी है तो ऐसे में बहुत से छोटे छोटे कॉर्नर्स होते हैं, कोई भी खाली दीवार, कोई भी ग्रिल या फिर छोटी छोटी बालकनी जिनका यूज़ आप गार्डनिंग में कर सकते हैं। Hello everyone, once again welcome back to my channel. So आज की इस वीडियो में शेयर करूंगी कुछ ऐसे पौधे जिनकी कटिंग आप पूरा साल बहुत आसानी से ग्रो करके फ्री के प्लांट जो है बना सकते हैं। जितने भी plants मैं शेयर करूँगी ये सभी ट्रेलिंग plants हैं, कलरफुल plants हैं जो बहुत ही हार्डी हैं और लो बजट वाले ये प्लांट हैं। यानी कि नर्सरी में आपको पौधे बहुत आसानी से मिनिमम प्राइस में भी मिल जाएंगे, जिन्हें आप छोटे छोटे बोतलों में, वेस्ट में, इवन डो प्लांटर में, किसी भी वर्टिकली कलरफुल प्लांटर में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। और ये जो कलरफुल प्लांटर होते हैं फ्रेंड्स, इनको बहुत आसानी से किसी भी खाली दीवार पर अगर आप कील लगाकर इनको अटैच कर दें तो ये दीवारें आपकी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और कलरफुल दिखेंगी। फ्रेंड्स, जब भी आप कोई पौधा किसी वेस्ट में, किसी भी कोल्ड ड्रिंक बॉटल में ग्रो करने जा रहे हैं या इवन कि आप इनको हैंग भी करने जा रहे हैं तो उसके लिए हमारी जो मिट्टी होनी चाहिए वो वेल ड्रेन और बिल्कुल सॉफ्ट पॉटिंग मिक्स हमें बनाना चाहिए। ज़्यादा वेटेड नहीं होना चाहिए क्योंकि ओवर वेट होने से हमारे जो प्लांटर हैं वो गिर भी सकते हैं। तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, मिट्टी जो है वो वेल ड्रेन और सॉफ्ट होनी चाहिए। फ्रेंड्स, स्क्रीन पर जो प्लांट आप देख रहे हैं ये क्रीपिंग चार्ली का प्लांट है और ये भी एक एवरग्रीन प्लांट है जिसकी कटिंग आप पूरा साल जब चाहें ग्रो कर सकते हैं। ये पौधे की कटिंग बहुत आसानी से विद इन वीक में ग्रो हो जाती है। तो ये देखिए, ये मेरे एक हैंगिंग बास्केट में लगा हुआ प्लांट है, तो मैं इसके मदर प्लांट से ही मैं इसकी कुछ कटिंग जो है वो मैं ले लेती हूँ। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं मैंने इसकी कुछ कटिंग्स जो है वो ले ली हैं। इनकी कटिंग ग्रो करने के लिए मैंने इस वाले पॉट में, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने मिट्टी जो है वो पहले ही डाल दी है। फ्रेंड्स, इस पौधे की कटिंग बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। आप इसकी कोई भी टिप की ढाई से तीन इंच की कटिंग ले लीजिए, नीचे की लीव्स को आप हटा दीजिए और एक से दो नोड एरिया लेकर आप इसे किसी भी मिट्टी में दबा देंगे तो विद इन वीक में ये पौधे जो हैं वो एक्टिव हो जाते हैं। और ये बहुत ही आइडियल प्लांट होते हैं, स्पेशली छोटे छोटे कंटेनर में ग्रो करने के लिए, हैंगिंग बास्केट में भी आप इन पौधों को लगा सकते हैं। और अगर आपके घर में कम स्पेस है तो किसी भी वॉल को कवर करने के लिए आप इन्हें किसी भी छोटे छोटे प्लांटर में लगाकर या किसी भी वेस्ट बॉटल में लगाकर वहाँ कील के सहारे आप इनको अटैच कर सकते हैं। इनकी ब्रांचेस ट्रेल करती हुई बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, जितनी भी कटिंग थी वो सारी मैंने इस वाले पॉट में मैंने लगा दी हुई है और आखिर में मैं इसमें पानी दे दूँगी और इसे मैं वहाँ पर प्लेस करने वाली हूँ जहाँ पर मेरी एक वॉल खाली थी, वहाँ पर मैंने ऑलरेडी बॉटल्स लगा कर रखी थी, उन बॉटल्स को मैंने हटा दिया हुआ है। और यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसको बिल्कुल एक कील के सहारे इस वाले प्लांटर को मैंने अटैच कर दिया हुआ है। जहाँ पर थोड़ा टाइम धूप भी रहती है और बाकी टाइम यहाँ पर शेड रहती है। तो ये पौधे आराम आराम से ग्रो भी हो जाएँगे। और यहाँ पर ये देखिए, ये ग्रिल पे भी मैंने ऑलरेडी कुछ कटिंग्स डालकर मैंने ग्रो करा हुआ है, उनकी ग्रोथ बहुत अच्छे से चल रही है। और ये बेहद ही खूबसूरत एक ऑर्नामेंटल प्लांट होता है जो बहुत ही तेज़ी से फैलता है, बहुत ही जल्दी ये पूरे पॉट को कवर कर लेता है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस पौधे की कटिंग को आप छोटे छोटे कंटेनर में, हैंगिंग बास्केट में बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं, वो है हमारा पॉथोस। पॉथोस की कोई भी वैरायटी हो, चाहे वो नियॉन पॉथोस हो, चाहे वो ग्रीन वाला मनी प्लांट हो, चाहे कोई भी हमारा इंजॉय पॉथोस हो, ये पौधे की कटिंग आप पूरा साल जब चाहें ग्रो करें, बहुत ही आसानी से ये ग्रो जाती है। कटिंग्स भी इसकी आसानी से ग्रो हो जाती है। इवन कि अगर आप इनको सिंगल सिंगल लीफ से भी ग्रो करने चाहें तो बहुत ही आसानी से आप इनके नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, अपने मदर प्लांट से मैंने इसकी एक ब्रांच को कट करा हुआ है। फ्रेंड्स, मनी प्लांट को अगर आप फास्ट और बुशी ग्रो करना चाहते हैं तो इनकी पूरी ब्रांच का पूरा पूरा यूज़ किया करें। जैसे कि आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, पूरी ब्रांच में से मैंने इसकी सिंगल सिंगल लीव्स को नोड एरिया से मैंने कट कर दिया हुआ है। और इसको फास्ट ग्रो करने के लिए जैसे कि आप ये देख सकते हैं, मैंने इसकी बहुत सारी सिंगल लीव्स की कटिंग जो है बना ली है। और यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, ये वाला प्लांटर है, यहाँ पर मैंने इसमें थोड़ा सा पानी जो है वो मैं डाल देती हूँ। पानी में जो मनी प्लांट होता है वो बहुत ही जल्दी जो है इसकी जड़ें जो है वो बन जाती हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, जितनी भी कटिंग थी वो सारी मैंने पानी में डाल दी है। तो पानी में इसकी जड़ें जो है बहुत आसानी से बन जाती है। और अगर आप चाहें तो इनकी छोटी छोटी सिंगल लीव से आप इनको किसी भी मिट्टी में डाल देंगे, सिंपल गार्डन सॉइल में भी डाल देंगे तो बहुत आसानी से ये ग्रो भी हो जाती है। और सिंगल लीव से इस तरीके से ग्रो करने से हमारा जो पौधा है वो बहुत ही ज़्यादा घना और घना हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं इसके कुछ डोप प्लांटर जो मैं रेडी कर रही हूँ, जिसे मैं ग्रिल पर लगा दूंगी और ये भी बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं, मैंने तीन से चार इसके प्लांटर जो है वो रेडी कर दिए हुए हैं। कटिंग लगाने के बाद मैं इनमें पानी दे दूँगी और कुछ दिन के लिए मैं इन्हें शेडी एरिया में रख दूँगी। और मनी प्लांट भी हमारा बहुत ही आसानी से विद इन वीक में जो है वो ग्रो हो जाता है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो प्लांट हम छोटी छोटी कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं वो है हमारा स्वीट पोटैटो वाइन। और ये भी एक ट्रेलिंग प्लांट होता है जिसे हम छोटे छोटे कंटेनर में, हैंगिंग बास्केट में बहुत आसानी से इनकी कटिंग को ग्रो कर सकते हैं। ये देखिए, ये मेरी एक वॉल है जहाँ पर आ, इनकी लताएँ झांकती हुई बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही हैं। लेकिन सर्दियों में ये पौधे डॉर्मेंट हो जाते हैं और अगर आपके पौधे भी ख़राब हो रहे हैं, ब्रांचेस ड्राई हो रही हैं, तो अभी राइट टाइम है इन पौधों को आप दोबारा से इनकी छोटी छोटी कटिंग से ग्रो करके इनके नए नए पौधे जो हैं वो तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इनकी दो तरह की वैरायटीज़ ली हुई हैं, एक ग्रीन वाली वैरायटी है, एक पर्पल वाली वैरायटी है। तो ये पौधे छोटी छोटी कटिंग से आसानी से आप इनको मिक्स एंड मैच करके भी लगा सकते हैं।
इवन आप इनको सिंगल लीफ से भी बहुत आसानी से इनके नए नए पौधे जो हैं वो बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, मैंने फसली में ग्रीन वाली जो है वो मैं कटिंग्स इनकी लगा लगा रही हूँ। तो इसको कटिंग लगाने का बेस्ट भी होता है कि एक से दो नॉड एरिया लेकर आप इसे किसी भी मिट्टी में लगा दीजिए। बहुत आसानी से ये पौधे जो है आठ से दस दिन में इनकी जड़ें जो है वो बन जाती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक दो कटिंग जो है वो मैं पर्पल वाली भी इस वाले पॉट में लगा दूँगी। तो इसी तरह से फ्रेंड्स कलर कॉम्बिनेशन करके मिक्स एंड मैच करके आप बहुत से प्लांटर इनके फ्री में बना सकते हैं। और अगर आपके घर में भी कम जगह है या कोई भी खाली सूनी सी वॉल है तो आप इसी तरह से वेस्ट में या फिर इन इस तरह के प्लांटर्स में इन पौधों को कटिंग से आसानी से ग्रो करके किसी भी खाली वॉल को आप बहुत ज़्यादा खूबसूरत बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, इस पॉट को भी मैंने इस वाले वॉल पे लगा दिया हुआ है जो देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। फ्रेंड्स, मैं जितने भी plants इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ ये सारे शेड लविंग प्लांट हैं। अगर जिन्हें आप अगर मॉर्निंग की धूप वाली जगह पर रखें तब भी ये पौधों की ओवरऑल ग्रोथ बहुत अच्छे से चलती है। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, ये मेरा एक DIY है जहाँ पर मैंने वॉन्डरिंग जू की कटिंग जो है वो लगाई हुई हैं, जिनकी ग्रोथ बहुत अच्छे से चल रही है। तो वॉन्डरिंग जू भी बहुत आइडियल प्लांट है, इन्हें आप छोटे छोटे कंटेनर में ग्रो कर सकते हैं। हैंगिंग बास्केट भी इसकी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है और सर्दियों में ये पौधे डॉर्मेंट हो जाते हैं, तो अभी राइट टाइम है। तो जैसे कि आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, मेरा ये एक पौधा जैसे बहुत ही सर्दियों की वजह से इसकी ग्रोथ जो है इफ़ेक्ट हो चुकी है, तो इसकी मैं कुछ फ्रेश कटिंग्स ले लूँगी जिसे मैं इस वाले पॉट में लगा दूँगी। तो आप भी इसी तरह से कर सकते हैं। अगर आपके भी पौधे थोड़े से डॉर्मेंसी की वजह से पौधे ख़राब हो रहे हैं तो आप उनकी कटिंग को लेकर दोबारा से ग्रो कर लीजिए। ये पौधे बहुत आसानी से छः सात दिन में ग्रो भी हो जाते हैं, देखने में भी बहुत खूबसूरत लगते हैं। इनकी ब्रांचेस ट्रेल करती हुई बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है। तो देखिए फ्रेंड्स, फाइनली मैंने इन पौधों को भी ग्रो कर दिया हुआ है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट छोटे छोटे कंटेनर में वॉल को सजाने के लिए आप बॉलविन ज्यू प्लांट को भी ग्रो कर सकते हैं। ये भी बहुत आसानी से ग्रो भी हो जाते हैं और इनकी ग्रोथ बहुत ही फास्ट होती है। आप कभी भी किसी भी मौसम, सर्दी गर्मी, आप इनके बंच को कट करके बस मिट्टी के ऊपर एज it is इस तरह से फैला देंगे और थोड़ा सा वाटर स्प्रिंकल कर देंगे तो ये पौधे बहुत ही आसानी से ग्रो भी हो जाते हैं। आपको पता भी नहीं चलेगा कि कब इन पौधों ने आपके पूरे गार्डन को जंगल बना दिया हुआ है। और ये पौधे भी छोटे छोटे प्लांटर में, हैंगिंग बास्केट में, लाइक डोप प्लांटर में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। कॉम्बिनेशन में भी आप इन पौधों को लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, इस वाले पॉट में लगा हुआ है सिंगोनियम और इसके साथ ही आप देख सकते हैं इसमें लगा हुआ है बोट लिली का प्लांट। तो ये पौधे भी बहुत ही बेस्ट प्लांट होते हैं जिन्हें आप छोटे छोटे कंटेनर में ग्रो कर सकते हैं। और अगर आप कम खर्च में गार्डनिंग करना चाहते हैं तो इन्हें आप प्लास्टिक की बोतलों में भी आप इनको लगा सकते हैं। ये छोटे छोटे पौधे उनमें बहुत ही अच्छी ग्रोथ करते हैं। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, ये मैं सिंगोनियम प्लांट को और बोट लिली प्लांट को अलग अलग कर रही हूँ ताकि इनको रिफ़्रेश कर सकूँ। साल में एक से दो बार इन परमानेंट plants को भी रिफ़्रेश करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। जैसे ही ये मंथ निकलेगा मौसम बेटर हो जाएगा तो इनकी ग्रोथ भी और भी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। तो जो सिंगोनियम प्लांट होता है वो भी छोटे छोटे कंटेनर में बहुत खूबसूरती के साथ सालों साल चलते रहते हैं। इनको आप रूट डिजन से या छोटी छोटी कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इनके कितने सारे पौधे जो हैं वो निकल आए हैं, जिन्हें मैं दोबारा से इस वाले पॉट में लगा दूँगी। और लगाने के बाद इसमें मैंने वाटरिंग जो है वो भी कर दिया, इसे मैं कुछ दिन के लिए शेडी एरिया में रख दूँगी। नेक्स्ट छोटे छोटे कंटेनर में ग्रो करने के लिए आप बोटली प्लांट के वो भी आप कटिंग से लगा सकते हैं। तो ये देखिए मैंने उस वाले पॉट से कितने सारे पौधे जो हैं वो निकाल दिए हुए हैं। तो इन्हें मैं अलग अलग पॉट में लगा दूँगी। एक दो पौधे मैं इस वाले येलो वाले पॉट में मैं लगा दूँगी जहाँ पर मैंने इसको बॉल पे लगाना है। तो इसके अलावा जो पौधे की कटिंग बच जाएँगी उसे मैं किसी दूसरे पॉट में शिफ्ट कर दूँगी। तो ये भी बहुत आइडियल प्लांट है, बहुत ही तेज़ी से फैलता है, इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ होती है। ये इसकी ग्रीन वाली वेराइटी है, इसमें एक वेरीगेटेड वेराइटी भी आती है। तो उस तरह के पौधे भी आप छोटे छोटे कंटेनर में लाइक प्लास्टिक की बोतलों में, कोल्ड ड्रिंक की बोतलों में, मटकियों में ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही फास्ट ग्रोथ करते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, ये मेरे गार्डन के बीचों बीच एक पाइप है जिसपे कुछ मैंने कोल्ड ड्रिंक की बोतल में, जैसे कि आप ये देख सकते हैं, टर्टल वाइन लगी है जिनकी ग्रोथ बहुत अच्छे से चल रही है। तो ये पौधे भी आप छोटे छोटे कंटेनर में, वेस्ट में या फिर हैंगिंग बास्केट में ग्रो कर सकते हैं। और अगर आपके घर में कम जगह है तो आप किसी भी खाली वॉल पर भी कुछ वेस्ट बोतलों में आप इन पौधों को लगाकर ग्रो कर सकते हैं। आपकी जो वॉल है वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत भी लगेगी, ग्रीन ग्रीनरी भी आपके गार्डन में ऐड हो जाती है। तो इसको ग्रो करना बहुत ही ज़्यादा आसान होता है। ये एक सर्कुलर टाइप का ट्रेलिंग प्लांट होता है। तो बस इसी तरह से इसके बंच को कट करके आप एज it is मिट्टी के ऊपर रख देंगे तो बहुत ही जल्दी ये पौधे अपनी जड़ें जो हैं वो जमा लेते हैं और बहुत जल्दी पूरे पॉट को कवर कर लेते हैं। इन पौधों की अच्छी ग्रोथ के लिए आप इन्हें ब्राइट लाइट वाली जगह पर रखें और सकुलेंट होने की वजह से इनको वाटर की भी इतनी नेसेसिटी नहीं रहती है। तो ये पौधे भी बहुत आइडियल प्लांट होते हैं जिन्हें आप छोटे छोटे कंटेनर में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट जो प्लांट आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है बोस्टन फर्न। बोस्टन फर्न भी आप किसी भी ऐसी खाली दीवार पर आप इनको डो प्लांटर में लगा सकते हैं। चाहे तो आप किसी भी वेस्ट या फिर आप किसी भी कोल्ड ड्रिंक की बॉटल्स में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इन पौधों को ह्यूमिडिटी काफ़ी पसंद है तो इसके लिए आप इन इन्हें पौधों के बीच में रखें, क्लस्टर में रखें, मिस्टिंग एंड शॉवरिंग करते रहें जिससे इन पौधों की ग्रोथ बहुत अच्छे से चलती है। तो ये पौधे भी आप छोटे छोटे कंटेनर में ग्रो कर सकते हैं और ये पौधे खूब मल्टीप्लाई होते हैं, यानी कि जब ये पौधे बुशी हो जाते हैं तब आप इनको इनकी जड़ों से इनको सेपरेट करके इनके नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं। और ये पौधे भी खाली किसी भी दीवार पर बहुत ही ज़्यादा ग्रीनरी जो है वो ऐड करते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट जो प्लांट आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है रिबन ग्रास। और रिबन ग्रास भी छोटे छोटे कंटेनर में बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। हालांकि इस पौधे की कटिंग नहीं लगती है, बट इसको प्रोपोगेट करने का बेस्ट वे ये होता है कि जब ये पौधे बुशी हो जाते हैं तब आप इनको सेपरेट करके इनके बहुत सारे plants फ्री में बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं इसके मदर प्लांट से मैंने इसकी कुछ जड़ों से इसको मैंने थोड़ा सा सेपरेट करके इस वेस्ट में मैंने डाल दिया था, जहाँ पर इसकी ग्रोथ बहुत ही अच्छे से चल रही है। तो ये भी बहुत आइडियल प्लांट होते हैं फ्रेंड, छोटे छोटे कंटेनर में आप इनको भी ग्रो कर सकते हैं और ये शेड लविंग प्लांट होते हैं। वेल ड्रेन मिट्टी में लगाएं, पानी तभी इनको ऑफर करें जब इनकी मिट्टी जो है वो ड्राई हो जाए। अगला जो पौधा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है बेबी सनरोज का प्लांट। बेबी सनरोज भी आप छोटे छोटे कंटेनर में छोटी छोटी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं और ये पौधे ऐसे हैं जो परमानेंट ग्रोथ करते रहते हैं, सर्दी गर्मी का इन पौधों पर ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ये पौधे की कटिंग से भी आप बहुत सारे इनके फ्री के plants बना सकते हैं। बस इसकी मदर प्लांट से आप इनकी छोटी छोटी कटिंग लेकर किसी भी मिट्टी में आप इनको ग्रो कर दीजिए, बहुत आसानी से ग्रो हो जाते हैं। तो इस वाले प्लांटर में मैंने इसकी बहुत सारी कटिंग्स को लगा दिया है जिसे मैं ग्रिल पर हैंग कर दूँगी। तो नेक्स्ट आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने ग्रिल पर इन प्लांटर्स को मैंने रखा हुआ है जहाँ पर इसकी ग्रोथ बहुत ही अच्छे से चल रही है। और ये भी एक सकुलेंट टाइप का प्लांट होता है जिसमें छोटे छोटे फ्लावर्स ब्लूम करते हैं। फ्लावर्स की ब्लूमिंग के लिए आप इन्हें मॉर्निंग की धूप वाली जगह पर रखें। फ्रेंड्स नेक्स्ट यहाँ पर ये देख सकते हैं, ये है बेबी टियर का प्लांट और इसे भी मैंने ग्रिल पर हैंग करा हुआ है और इसकी ग्रोथ बहुत अच्छे से चल रही है। तो ये भी बहुत एवरग्रीन प्लांट होता है जिसे, जिसकी कटिंग आप पूरा साल आप ग्रो कर सकते हैं और ये पौधे काफ़ी ग्रीनरी ऐड करते हैं। किसी भी वॉल पर आप इन पौधों को लगा दीजिए। कम खर्च में गार्डनिंग करना चाहते हैं तो आप इन, इनको प्लास्टिक की बोतलों में भी आप इनको ग्रो कर सकते हैं। छोटी छोटी कटिंग से ये पौधे आसानी से ग्रो भी हो जाते हैं, बहुत तेज़ी से ये फैलते चले जाते हैं और जितनी आप इन पौधों की प्रूनिंग वगैरह करते जाएंगे उतने ही ये पौधे बुशी भी होते हैं और देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। आप चाहें तो इनको मिक्स एंड मैच करके भी लगा सकते हैं। छोटी छोटी कटिंग से आसानी से इनके फ्री के plants बना बना सकते हैं और इनकी जो कटिंग है वो छः से सात दिन में आसानी से एक्टिव भी हो जाती है। तो शेड वाली जगह पर रखें, ह्यूमिडिटी काफ़ी पसंद रहती है। रेनी सीजन में ये पौधे बहुत ही ज़्यादा हरे और फास्ट ग्रोथ करते हैं। नेक्स्ट जिस पौधे को आप छोटे छोटे कंटेनर में ग्रो कर सकते हैं वो है हमारा पर्पल हार्ट का प्लांट। ये एक सकुलेंट टाइप का प्लांट होता है जिसे आप आउटडोर इंडोर ग्रो कर सकते हैं और ये बहुत ही रफ टफ ग्रो होने वाला प्लांट होता है। इसकी कटिंग आप कभी भी सर्दी गर्मी लगा दीजिए फ्रेंड्स, ये बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। तो यहाँ पर ये देखिए, ये इस वाले प्लांटर में भी मैंने इनकी एक छोटी छोटी कटिंग्स लगा दी है, तो इनकी कटिंग भी बहुत आसानी से चल जाती है। तो ये पौधे भी आप छोटे कंटेनर में लगा सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट जिस पौधे की कटिंग आप पूरा साल बहुत आसानी से ग्रो करके इनके भी फ्री के plants रेडी कर सकते हैं वो है हमारा अजवाइन का प्लांट। ये एक सकुलेंट टाइप का प्लांट होता है जो छोटी छोटी कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाता है और इनकी लीव्स में अजवाइन की फ्रेगरेंस रहती है। बट ये पौधे बहुत ही फास्ट ग्रोथ करते हैं और बहुत जल्दी पूरे पॉट को कवर कर लेते हैं। तो ये पौधे भी आप छोटे छोटे कंटेनर में ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैंने आपसे बहुत से ऐसे ट्रेलिंग plants शेयर करे हैं जो बहुत ही आसानी से आप किसी भी वॉल पर आप इनको वर्टिकली ग्रो कर सकते हैं। ये पौधे बहुत ही तेज़ी से ग्रोथ भी करते हैं और इनकी ब्रांचेस ट्रेल करती बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है। बहुत जल्दी ये पूरे पॉट को कवर भी कर लेती हैं। I hope आज की वीडियो सबके लिए यूज़फुल रही होगी। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो please do like, share, comment and subscribe my channel. Thank you friends, stay blessed and bye bye.